नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। मैं आचार्य पंकज शास्त्री आपका अपने चैनल में तहे दिल से हार्दिक अभिनंदन करता हूं। उपस्थित हूं तुला राशि का मासिक राशिफल फरवरी 2020 को लेकर के क्या विशेष रहेगा, तुला राशि के जातकों का इस फरवरी के माह में कैसे आपकी आय रहने आय रहने वाली है, कार्य क्षेत्र में क्या बदलाव आपको देखने को मिल सकते हैं और कैसा आपका स्वास्थ्य रहेगा, इन तमाम बातों पर हम चर्चा करने वाले हैं। साथ ही बात करेंगे कौन सी तिथियां आपको फरवरी में बेहद सुख समृद्धि के कारक तथा लाभ आपको दे सकते हैं और कौन सी तिथियां आपको हानि पहुंचा सकती हैं इस फरवरी के माह में। तो आइए प्रारंभ करते हैं। सर्वप्रथम मैं आपको यह बता दूं कि यह राशिफल चंद्र कुंडली पर आधारित है, अर्थात इसको लग्न कुंडली से न जोड़ें। यदि आपकी जन्म पत्रिका में चंद्रमा सात अंक पर स्थित है तो आपके निश्चित रूप से तुला राशि बनती है। यह राशिफल आपके लिए है। तो आइए प्रारंभ करते हैं और एक दृष्टि डालते हैं तुला राशि के जातकों की ग्रह गोचरीय व्यवस्था पर किस प्रकार रहेगी इस पूरे फरवरी के माह में तुला राशि के जातकों की ग्रह गोचरीय व्यवस्था। तो तुला राशि का स्वामी शुक्र जो कि कुंभ राशिगत पंचम स्थान में रहने वाले हैं, वहीं सूर्य, शनि और बुध का संचार आपके लिए चतुर्थ स्थान मकर राशि में स्थित है। गुरु और केतु पराक्रम स्थान धनु राशि में स्थित है। मंगल द्वितीय भाव पर अपनी स्वराशि यानी वृश्चिक राशि में ही है और राहु भाग्य स्थान मिथुन राशि में स्थित रहने वाले हैं। चंद्रमा की बात बाद में करेंगे। सर्वप्रथम मैं आपको बता दूं कि दो फरवरी को ही शुक्रदेव राशि परिवर्तन करेंगे, जो कि आपके राशि के स्वामी हैं, और शुक्रदेव जो कि अभी तक आपके लिए पंचम स्थान में थे वह छठे स्थान में उच्च राशिस्थ हो जाएंगे। वहीं सात तारीख को मंगल भी राशि परिवर्तन करने वाले हैं और मंगल जो कि अभी तक द्वितीय स्थान में थे वह अब अपने कारक स्थान पर यानी तृतीय स्थान पर पराक्रम के स्थान पर गुरु और केतु के साथ युति बनाएंगे। वहीं तेरह तारीख को सूर्य राशि परिवर्तन करने वाले हैं और सूर्य मकर राशि को छोड़कर के कुंभ राशिगत पंचम स्थान में आएंगे। अट्ठाईस तारीख को पुनः शुक्रदेव राशि परिवर्तन करेंगे, जो कि आपके ही राशि स्वामी हैं। शुक्रदेव मीन राशि को छोड़कर अर्थात अपनी उच्च राशि को छोड़कर सप्तम स्थान में आपके लिए मेष राशि के बन जाएंगे। यह आपकी ग्रह गोचर व्यवस्था रहेगी इस फरवरी के माह में। अब इस ग्रह गोचर व्यवस्था के बीच सर्वप्रथम एक दृष्टि डालें आपके स्वास्थ्य पर। तो स्वास्थ्य के लिहाज से देखा जाए तो तुला राशि के जातक इस फरवरी के माह में आपके लिए स्वास्थ्य संबंधित कोई ऐसी दिक्कतें नहीं आएंगी जिससे आपको किसी प्रकार की दिक्कत हो दिक्कत हो और स्वास्थ्य संबंधित दिक्कतें बिल्कुल नहीं होने वाली हैं। यह आपके लिए एक सुखद और शुभ समाचार रहेगा इस फरवरी के माह में। हालांकि थोड़े मोटे छोटे मोटे ये थोड़ी बहुत मौसमी तत्वीय दिक्कतें हैं यह हो सकते हैं, लेकिन बहुत बड़े बीमारी के कोई चांसेस नहीं बनते हैं और आप स्वस्थ रहने वाले हैं।
फरवरी के प्रथम सप्ताह पर मंगल अष्टम स्थान से अष्टम स्थान को देखेगा प्रथम सप्ताह में, यानी द्वितीय भाव पर विराजमान होकर के अष्टम स्थान में सप्तम दृष्टि से देखेगा, तो यहाँ थोड़ा बहुत चोट इत्यादि आपको हो सकती है, चोट चपेट इत्यादि लग सकती है, तो आपको इस बात से आपको संपर्क सतर्क रहना होगा। और विशेषतः जो जातक वाहन इत्यादि चलाते हैं उनको विशेष रूप से सावधानी बरतनी चाहिए। वहीं कार्य क्षेत्र की स्थिति से देखा जाए तो कार्य क्षेत्र के स्वामी चंद्रमा बनते हैं और कई बार आपके मन में जो है कार्य क्षेत्र को लेकर के बड़ी शंकाएं होती हैं। तुला राशि के जातकों का किसी भी कार्य क्षेत्र में मन स्थिरता से नहीं रहता है और इसीलिए आप कई बार अपनी दिशाएं भटक जाते हैं, लेकिन इस बार आपके लिए बहुत अच्छी स्थिति बनी है। सूर्य, शनि और बुध। शनि जो कि तुला राशि के जातकों का बहुत ही योग योग कारक ग्रह होता है और तुला राशि में ही शनिदेव उच्च के माने जाते हैं। वहीं तुला लग्न अथवा तुला राशि के जातकों के लिए शनि का बहुत बड़ा महत्वपूर्ण कार्य है। शनि चतुर्थ स्थान में अपनी राशि परिवर्तन कर चुके हैं और जो कि ढाई साल तक यहीं रहेंगे और ढाई साल तक यहाँ रहेंगे मतलब आपका कार्य क्षेत्र किसी न किसी प्रकार से आपका सेटलमेंट अवश्य करवा सकते हैं शनिदेव। 24 जनवरी से ही शनिदेव इस अपनी मकर राशि में चतुर्थ स्थान में आ गए तो उनकी पूर्ण दृष्टि, सातवीं दृष्टि से वह कार्य क्षेत्र को देखेंगे और कहीं ना कहीं से आपको सफलता अवश्य दिलाएंगे। शनि की यहाँ स्थिति सुख समृद्धि भी बढ़ावा देता है और आपको कार्य क्षेत्र में आप टेक्नोलॉजी से, लाइट इत्यादि के क्षेत्र से या किसी फूड इंडस्ट्री इत्यादि कहीं ना कहीं आपको अच्छी स्थितियां बनेगी। साथ ही जो जातक अपनी नौकरी परिवर्तन करना चाहते हैं उनके लिए भी एक बहुत ही अच्छा योग बना है। आप अपनी नौकरी परिवर्तन इस समय कर सकते हैं और यह परिवर्तन आपके लिए लाभदायक रहने वाला है। वहीं बात करें शुक्र की, शुक्र जो कि आपके राशि स्वामी हैं और छठे स्थान में उच्च होकर के विराजमान होंगे। शुक्र अपनी सप्तम दृष्टि से बारहवें स्थान को देखने वाले हैं, अर्थात बारहवें स्थान यात्रा और व्यय का होता है, तो आपका यात्रा का भी योग बन सकता है और आप अपने कार्य क्षेत्र को लेकर के कहीं ना कहीं बाहर भी जा सकते हैं। तो यह फरवरी, फरवरी के माह में व्यापार की दृष्टि से भी आपके लिए अच्छा रहने का और कार्य क्षेत्र की दृष्टि से भी अच्छा रहेगा, स्वास्थ्य की दृष्टि से भी अच्छा रहेगा। बात आय की की जाए तो आय के स्वामी बनते हैं सूर्य। अब सूर्य और शनि की युति चतुर्थ स्थान में बनी हुई है तो आय आपकी मध्यम रहेगी, लेकिन जैसे ही सूर्य राशि परिवर्तन करके पंचम स्थान पर जाते हैं और जैसे पंचम स्थान में जाएंगे तेरह फरवरी को, वहां से पूर्ण तो सप्तम दृष्टि से अपने ही घर को देखेंगे तो निश्चित रूप से आपकी आय बढ़ने वाली है। फरवरी की दो सप्ताह तो आपको प्रथम दो सप्ताह आय संबंधित दिक्कतें हो सकती हैं, लेकिन अंतिम दो सप्ताह में कह सकता हूं कि आपकी आय एक मजबूत रूप में आपको देखने को मिल सकती है, तो आय के लिए भी आपका अच्छा रहने वाला है।
अब बात चंद्रमा की करें तो मित्रों, चंद्रमा बहुत ही गतिशील ग्रह है। यह दो से सवा दो दिन के भीतर अपने राशि परिवर्तन कर देते हैं। चंद्रमा जब शुभ ग्रहों के साथ होते हैं तो उनमें अत्यंत शुभता होती है, लेकिन वही चंद्रमा जब क्रूर ग्रहों के साथ होते हैं, छः आठ दस, छः आठ बारह भाव में होते हैं, तब भी वह दिक्कत देने के कार्य करते हैं। तो वही तिथियां मैं आपको बताने वाला हूं कि कौन सी वह तिथियां होंगी जिन तिथियों में चंद्रमा छः आठ बारह में होगा, अर्थात हमें किसी न किसी प्रकार की हानि तब होती है, चाहे हमारा मानसिक तनाव हमें बढ़ जाता है, शारीरिक कष्ट होता है, चाहे हमें आलस की अत्यधिक उत्पत्ति हो, और यह सब हम सब के जीवन में होता है, आपके हो या हमारे। एक माह के भीतर छः से आठ तिथियां होती ही ऐसी हैं जिन तिथियों में हमें बहुत अच्छा रिस्पॉन्स देखने को नहीं मिलता। तो लेकिन उससे पूर्व मैं आपको बताता हूँ शुभ तिथियां। तो तारीख दो, तीन, छः, सात, दस, तेरह, चौदह, बीस, इक्कीस और तेईस तारीख तुला राशि के जातकों के लिए बेहद शुभ तिथियां रहने वाली हैं। वहीं तिथियां पाँच, छः, ग्यारह, बारह, पंद्रह, अठारह, उन्नीस और अट्ठाईस आपको यानी विशेष रूप से तुला राशि के जातकों को सावधान रहने की आवश्यकता पड़ सकती है। तो आपका जीवन मंगलमय हो, यही हम मंगल कामना करते हैं। नमस्कार। साथ ही सभी तुला राशि के जातकों को आने वाले इक्कीस फरवरी सन दो हज़ार बीस महाशिवरात्रि पर्व की हार्दिक शुभकामनाएं। यदि आप अपने निजी रूप से किसी न किसी प्रकार से कष्ट में हैं तो आपको तुला राशि के जातकों को गन्ने के रस से और गुड़ से भगवान रुद्र का रुद्राभिषेक अवश्य करना चाहिए। मेरा विश्वास है आपकी सभी समस्याओं का समाधान भगवान भोलेनाथ करेंगे और आप पर कृपा बनाए रखेंगे। नमस्कार।